जय श्री राधे दोस्तों। दोस्तों, मेरे कई सारे सब्सक्राइबर्स की ये डिमांड है कि दी आप अपने हर प्रकार के प्लांट्स को भी दिखाएँ और साथ में जितने भी प्रकार के आपने यहाँ पे पॉट्स प्रयोग किए हुए हैं, उनके बारे में भी बताएँ। तो मैंने सोचा कि चलिए आज इसी टॉपिक पर वीडियो बनाया जाए और आप सबकी इस डिमांड को भी पूरा किया जाए। तो पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि मुझे टोटली दो मंथ हो चुके हैं अपने टेरेस गार्डन को शुरू किए हुए और शुरुआत मेरी काफ़ी अजीबो गरीब सी थी। मतलब मैंने ना, मेरे पास पैसा नहीं था कि मैं पॉट्स वगैरह खरीद सकूँ, प्लांट्स वगैरह सब कुछ खरीद सकूँ, बट मन में इरादा था कि बस करना है तो करना है। उसी के साथ फिर मैं आगे बढ़ती चली गई। मैंने कुछ इस प्रकार की टोकरियों का इस्तेमाल किया, घड़ों का इस्तेमाल किया। मैं गाँव से हूँ तो इस प्रकार की भी टोकरियाँ मुझे मिल गई, साथ में ये तेल के टीन मिल गए, ऐसी कई सारी चीज़ें खुद ब खुद मेरे पास तैयार होती चली गई, क्योंकि इंटेंशन सही था और काम करने की थोड़ी बहुत लगन थी। उसी के साथ मैं आगे बढ़ती चली गई और अभी मेरे पास सौ से भी ज़्यादा प्रजातियाँ हैं प्लांट की, वो भी बिल्कुल ज़ीरो बजट से क्रिएट की है मैंने। और पॉट्स टोटली पचास से भी ज़्यादा होंगे, काउंट नहीं किए हैं बट इतने तो होंगे, वो भी बिल्कुल ज़ीरो बजट से। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं ये वीडियो। दिखाती हूँ आपको पॉट्स। इस वीडियो में मैं सिर्फ पॉट्स ही दिखाऊँगी, अगर प्लांट्स दिखाने लगी तो काफी टाइम हो जाएगा और वीडियो काफी लॉन्ग बन जाएगा, फिर आप स्किप कर दोगे तो अच्छी बात नहीं होगी। इसीलिए हर एक पॉट आज मैं दिखा देती हूँ। नेक्स्ट वीडियो प्लांट पे बनाया जाएगा अगर आपकी इच्छा होगी तो। तो सबसे पहला जो मेरा ये पॉट है, एक्चुअल में पॉट नहीं था, ये रसोई घर में काम आने वाली ये चीज है। इसमें ग्रोसरी वगैरह का सामान रखा जाता है, आलू प्याज वगैरह। तो ये ना वेस्ट हो चुकी थी, माताश्री इसका प्रयोग करते नहीं थे। फिर मैंने इसमें क्या किया, ये प्लांट लगा दिए और देखिए कुछ इस प्रकार से ये रंगीन सा पॉट बनके बहुत ही सुंदर सा तैयार हो चुका है। इसमें मैंने देखी यहाँ पे ना कपड़ा रखा हुआ है, क्योंकि आप होल्स देख सकते हैं कितने बड़े बड़े, अगर सिंपली ऐसे मिट्टी डाल देती तो सारी बाहर निकल जानी थी, तो इसीलिए मैंने इसमें ये सब डाल दिया। और साथ में आप देख रहे होंगे ये मैंने क्या लगाया है इस पे, तो ये मैंने सिंपली दुपट्टा लगाया है, उससे इसे डेकोरेट कर दिया है ताकि ये देखने में और भी सुंदर लगे। पॉट हमारा ये आ जाता है। ये है चॉकलेट का डिब्बा, अमूल चॉकलेट्स थी इसमें ना, तो मैंने इसे भी पेंट वगैरह करके इस प्रकार से ड्रेनेज होल निकाला और प्लांट्स लगा दिए हैं। फिर ये वाले पॉट्स ना हमने काफी साल पहले लिए थे, आठ पॉट लिए थे हमने, कुछ हंड्रेड समथिंग रुपीज के मिले थे, तो ये वही है। ओके, थर्ड नंबर पे हमारा ये वाला पॉट आ जाता है। इसका प्रयोग हम ना पातियाँ डालने के लिए करते हैं। ये भी लकड़ियों लकड़ियों की मदद से बनाई जाती है। तो ये भी पुरानी हो चुकी थी और माता श्री ने इसे भी फेंक दिया था, तो इसमें भी मैंने कुछ इस प्रकार से प्लांट्स लगा दिए हैं जो कि काफ़ी अच्छी मात्रा में फैल चुके हैं और देखने में काफ़ी सुंदर भी लगते हैं। और ये वाला पॉट भी हमने बाजार से ही खरीदा था टेरेस गार्डन शुरू करने से पहले। सिक्स नंबर पे हमारा ये वाला पॉट आ जाता है, जिसे सिंपली मैंने इस प्रकार के प्लास्टिक डिब्बा था, और ये तो हार आप जानते ही होंगे, जैसे कोई फ़ंक्शंस वगैरह होती है रिटायरमेंट वगैरह होती है ना तो हमारे यहाँ पे इस तरह के हार पहनाए जाते हैं। तो ये ऐसे पड़े हुए थे, फिर फिर मैंने इनको उठा के ग्लू गन से चिपका के कुछ इस तरह का बना दिया। बारिश के कारण इसका जो भी रंग था वो सारा निकल गया तो ये फेंट सा लगता है बट it's okay अच्छा लग रहा है। इसमें मैंने मिर्च का पौधा लगा दिया। ज़्यादा मात्रा में मिर्च लगी हुई है, टोटली बीस मिर्च इस पौधे पे लगी है। सातवें नंबर पर आ जाता है मेरे टेरेस गार्डन का सबसे बड़ा पॉट, जो कि है एक टीवी का पीछे का हिस्सा। ये हमारे पुराने जमाने वाला टीवी था, इसका कुछ इस प्रकार से वेस्ट पड़ा हुआ था घर पे, तो मैंने इसमें इस तरह से इन प्लांट्स को लगा दिया। और ये वाले तो आपको याद ही होंगे, ये तो मैंने आपके सामने ही, आपके साथ ही ये खरीदे हैं मेले से। आठवें नंबर पे आ जाता है ये सुंदर सा पॉट, जिसे मैंने खुद क्रिएट किया है। ये अचार का डिब्बा था जो कि वेस्ट था, इसे भी माताश्री फेंकने वाले थे। फिर मैंने कुछ इस तरह से इसे कट किया और इस तरह से इस पर ये कार्टून से ड्रॉ कर दिए और इस तरह से सुंदर सा पॉट बनके तैयार हो गया। और हम हैं गाँव से तो मटके काफी ज्यादा मात्रा में होते हैं हमारे यहाँ पे। कोई भी त्योहार वगैरह होता है तो मटके जरूर खरीदते हैं। फिर खरीदने के बाद उनका प्रयोग करने के बाद उनको फेंक दिया जाता है। मैंने इसमें कुछ इस प्रकार से प्लांट्स लगा लिए हैं। देखिए बड़ा मटका भी है और छोटे मटके भी है इस प्रकार से। और ये स्टैंड मैंने बाँस की लकड़ियों से क्रिएट किए हैं और साथ में इनके ऊपर भी दुपट्टा बाँध दिया है ताकि ये देखने में भी थोड़ा डेकोरेटिव सा लगे। फिर आ जाता है हमारा ये तेल के टीन वाला डिब्बा और देखिए इसमें प्लांट कितने हेल्दी तरीके से लगे हुए हैं। जितने में मैंने प्लांट्स लगाए हुए हैं काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं इसमें। और इसमें भी ड्रेनेज होल सब कुछ सुविधा मैंने निकाली हुई है जिससे कि प्लांट हेल्दी रह सके। और ये वाला भी बड़े वाला पॉट, ये है घड़े वाला पॉट, इसे हमने कुछ इस प्रकार से कट कर दिया था ताकि ज़्यादा प्लांट हम ज़्यादा मात्रा में लगा सके इसमें। देखिए हर एक प्रजाति का प्लांट मैंने इसमें लगाया है, चाइना पिंक भी लगाया है, मनी प्लांट भी लगाया है, कोलियस भी लगाया है और सारे काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और ये भी सेम तेल के टीन वाला डिब्बा है, एलोवेरा लगाया है, साथ में मैंने मतीरे का पौधा लगाया है। ये देखिए तसला, इस तसले, ये जो तसला है ये पूरी तरह से यहाँ से टूट चुका था और भी दूसरी साइड से भी टूट गया था और ये प्लास्टिक का है। इसे हमने काफ़ी सालों से इसका इसी तरह से प्रयोग कर रहे हैं और देखिए कितने अच्छे से इसमें प्लांट सारे ही बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। और ये वाला जो आप पॉट देख रहे हैं ये भी हमने कुछ साल पहले खरीदा था, तो इसमें भी प्लांट अच्छे खासे ग्रो कर रहे हैं। साथ में ये तेल के टीन वाला डिब्बा, इसकी कुछ ज़्यादा ही हालत ख़राब हो चुकी थी, इसका हम प्रयोग आग जलाने के लिए करते थे। फिर मैंने सोचा क्यों ना इसमें भी प्लांट लगाया जाए, तो मैंने इसमें मैरीगोल्ड का पौधा लगा दिया है जिसमें कुछ ही दिनों में फूल भी खिलने वाला है। साथ में ये टूटा हुआ घड़ा मैंने इसे भी नहीं छोड़ा, इसमें भी मैंने प्लांट्स लगा दिए हैं। ये वाला जो आप पॉट देख रहे हैं ये हमने कुछ साल पहले क्रिएट किया था, खुद ही बनाया था तसले की मदद से। तो कुछ इस प्रकार से ये बना हुआ है और काफ़ी मजबूत भी है और प्लांट भी काफ़ी अच्छे से इसमें ग्रो हो रहे हैं। साथ में ये भी हमने पॉट खरीदा था और इस वाले जो बकेट है इसमें तो मैंने नर्सरी ग्रो की थी, जिसे ट्रांसप्लांट करने का टाइम भी नहीं लग रहा है और पॉट भी नहीं मिल रहा है इसी में, तो ये इसी में अच्छे से ग्रो हो रही है। देखिए टमाटर का पौधा कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे ग्रो हो रहा है। तो ऐसी चीज़ों को भी ना फेंकें, इनका भी प्रयोग ज़रूर करें। ये लकड़ियों वाली बकेट, जिसका प्रयोग हम कई सारी चीज़ों में करते हैं। हमारे यहाँ पे कई सारे ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं जिनमें इनका प्रयोग भरपूर मात्रा में किया जाता है। और ये भी पुरानी हो चुकी थी और माता श्री से भी फेंकने वाले थे तो मैंने इसका कुछ इस प्रकार से रीयूज़ किया। और ये बड़ी वाली टोकरी में मैंने देखी कितने अच्छे से ये प्लांट इसमें ग्रो हो रहे हैं तो ऐसी चीज़ों को भी बिल्कुल ना फेंकें। हमारे यहाँ पे ऐसी टोकरियों का प्रयोग गोबर उठाने के लिए किया जाता है, बट ये भी पूरी तरह से टूट चुकी थी तो मैंने इसमें कुछ इस तरह से प्लांट्स लगा दिए। और ये देखिए हमारे यहाँ पे ना एक भैया सामान बेचने के लिए आते थे, फ्रूट्स वगैरह, उनके पास कुछ इस प्रकार से क्रेट खाली हो जाते थे तो मात्र मैंने बीस रुपए में इस क्रेट को खरीदा है। काफ़ी मज़बूत भी है और देखने में भी अच्छा लगता है। और देखिए प्लांट कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। इसमें काफ़ी सारी मात्रा में यहाँ पे भिंडी लगी हुई है। सिर्फ़ एक ही प्लांट लगाया है भिंडी का, काफ़ी अच्छे से वो ग्रो हो रहा है। मेरे टेरेस गार्डन का दूसरा सबसे बड़ा पॉट ये है। इसे मैंने वायर से बहुत ही अच्छे तरीके से बाउंड किया है। इसमें मैंने टमाटर लगाए हैं। देखिए टमाटर कितने अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। साथ में मिर्च के पौधे लगाए हैं। और बाकी ये पैसे वाले पॉट हैं जो कि मेले से खरीदे थे। साथ में ये वाला पॉट ये घर पे प्लास्टिक का ये ये घर की कामों में प्रयोग किया जाता है। देखिए, ये यहाँ से टूट चुका था तो इसे भी फेंक दिया था। तो फिर मैंने इस तरह से इसका इस्तेमाल कर लिया। साथ में आप देख रहे होंगे ये वाला पॉट तो ये है हमारे यहाँ पे ना गायों को, भैंसों को कैल्शियम पिलाई जाती है तो उसका ये डिब्बा था। इसका भी कोई भी प्रयोग नहीं करता था, इसलिए मैंने इसे कुछ इस प्रकार से कट किया और प्लांट्स लगा दिए। देखिए कितने अच्छे तरीके से इसमें ग्रो हो रहे हैं। और ये देखिए, ये बाल्टी भी कुछ इस प्रकार से टूट गई थी तो इसका भी कोई प्रयोग नहीं करता था तो इसमें भी भरपूर मात्रा में मैंने प्लांट्स लगा दिए हैं, पुदीना भी लगाया, बहुत कुछ लगाया है, कुछ बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे ना हैंगिंग पॉट भी तैयार किए हैं, वो भी रसोई घर की बेकार सी चीज़ों से। ये भी कुछ इस प्रकार का कटोरा है प्लास्टिक का, इस प्रकार से फिर मैंने इसे हैंग कर दिया। साथ में देखिए ये घड़े वाला पॉट फिर से इसे हमने कुछ इस प्रकार से बड़े घड़े होते हैं तो इनका मुंह छोटा सा होता है बट बाकी साइज इनका बड़ा होता है, तो हमने ना इसे बीच में से इस तरह से कट कर दिया ताकि ज़्यादा प्लांट इसमें लगा सके। और देखिए पूरे बारह प्रकार की प्रजातियाँ मैंने एक ही पॉट में लगाई हैं और सभी काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और फिर से आ जाता है ये हमारा क्रेट वाला पॉट, जिसमें टर्टल वाइन इतने बुरी तरीके से फैल रहा है कि इसने सारे प्लांट्स को कवर कर लिया है। मैंने इस पॉट में टोटली बीस प्रकार के पौधे लगाए हैं, बट बाकी आपको दिख नहीं रहे होंगे क्योंकि इसने काफ़ी अच्छे से अपना फैलाव फैला लिया है। देखिए, और बाकी आपने ये तो देखे होंगे बॉटल्स वाले पॉट। मतलब मैं एक भी चीज़ को फेंकती नहीं हूँ, जो भी मिलता है बस जड़ दो अपने टेरेस गार्डन पे। और ये देखिए मेरे पास कुछ इस प्रकार की जूट की बोरियां थी जो कि वेस्ट पड़ी हुई थी, तो मैंने कुछ इस प्रकार से इनमें भी प्लांट्स लगा दिए हैं। और देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें ये ग्रो हो चुके हैं और देखने में काफ़ी शानदार से हैंगिंग वॉल डेकोर हमारे तैयार हो चुके हैं यहाँ पे।
देखिए, अच्छे लग रहे हैं ना? और ये देखिए सबसे बड़ा वाला, कितने अच्छे से ग्रो हुआ है। और बाकी ये बॉटल पॉट्स देखिए, हर एक प्लांट अच्छे से ग्रो हो रहा है, कोई कमी भी नहीं है। और सबसे खूबसूरत वाला पोर्शन और सबसे क्यूट वाला पोर्शन ये वाला है। इसमें मैंने सारे बॉटल्स पॉट्स का यूज़ किया है। जो बॉटल्स आप जो कोल्ड ड्रिंक की बॉटल्स आप सभी फेंक देते हो, उनको कुछ इस तरह से प्रयोग करती हूँ, जिससे कि मेरा बहुत ही अच्छे से ज़ीरो बजट गार्डन ग्रो हो रहा है डे बाय डे। और साथ में कुछ इस प्रकार से मेरे पास पॉलीथीन्स भी पड़ी हुई थी, उनको भी मैंने फेंका नहीं, उनका भी कुछ इस तरह से रीयूज किया है। और देखिए हर एक चीज़ इसमें अच्छे से ग्रो टटल वाइन प्लांट है, काफ़ी अच्छे से इसमें फैल गया है। देखिए आप लंबाई इसकी देख सकते हैं। और साथ में ये मैंने अजवाइन का पौधा भी कटिंग के माध्यम से ग्रो किया है। और ये मिर्च की नर्सरी भी मैंने यहाँ पे लगाई है, चाइना पिंक मतलब हर एक चीज़ यहाँ पे लगाई है मैंने। ये छोटे से छोटे पॉट में भी हर एक चीज़ ग्रो हो रही है अच्छे तरीके से, और बड़े से बड़े पॉट में भी। एलोवेरा भी छोटे से पॉट में लगाया है, कोई कमी पेशी नहीं है इसमें, ये भी अच्छे से ग्रो हो रहा है। और ये देखिए, टूट चुका है, पर इसने अभी तक दम नहीं तोड़ा अपना, फिर भी इसमें काफ़ी अच्छे से प्लांट ग्रो हो रहे हैं। और जो आपने कैल्शियम वाली कैन देखी ना, ये उसका अपर पार्ट था, मैंने सोचा कि इसे भी क्यों वेस्ट करना है तो इसमें भी मैंने कुछ इस तरह से प्लांट लगा दिए हैं और काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। और ये हमारे पास डिब्बे वगैरह थे तो उनके ये पर पार्ट्स हैं। सोडा वाली बोतल में भी मैंने कॉमन पर्सलेन प्लांट को कुछ इस तरह से लगा दिया है, शेप के माध्यम से लगाया है, बट इसकी कलियाँ खिलती रहती हैं तो ये यहाँ वहाँ चली जाती हैं। और साथ में ही मैंने कुछ दिन पहले रैबिट शेप में कुछ कुछ इस तरह से पॉट तैयार किया था, जो कि मैं कचरे से उठा के लाई थी। लोगों ने इसे फेंक दिया था हमारे नेचर को पोल्यूट करने के लिए, बट मैं इसे उठा कर ले आई और कुछ इस तरह से मैंने इसमें प्लांट को लगा दिया। और ये देखिए साथ में ऑयल कैन, जिसका मैंने कुछ इस तरह से प्रयोग किया है, इसमें इस तरह से प्लांट को लगा दिया है। काफ़ी अच्छे से ये भी इसमें ग्रो हो रहे हैं। और ये पॉट तो आपको याद ही होंगे, ये मैंने खुद क्रिएट किए हैं कपड़े की मदद से। और ये वाले हम खरीद के लाए थे और ये भी कपड़े की मदद से क्रिएट किया है, ये खरीद के लाए, ये भी कपड़े की मदद से क्रिएट किया है, ये खरीद के लाए। और ये अपर पार्ट है उस अचार वाले डिब्बे का जो आपने देखा ना, उसमें कार्टून से ड्रॉ किए मैंने। देखिए इसमें भी काफ़ी अच्छे से हर एक प्लांट ग्रो हो रहा है। तीन टाइप के मैंने इसमें प्लांट लगाए हैं, तीनों ही बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। और साथ में देखिए ये पुराने ज़माने में हमारे पास बाल्टी पड़ी हुई थी, जिसकी हमने काफ़ी अच्छे तरीके से धज्जियाँ उड़ा दी हैं। मतलब बहुत ही बुरी हालत में थी ये, फिर भी इसमें हमने प्लांट लगा दी और प्लांट सारे हष्ट-पुष्ट हैं, किसी को भी कोई भी दुख तकलीफ नहीं है। पापा ने लाया था रियल जूस, भाई रियल जूस तो पी लिया, बट इसका क्या करें, फिर दिमाग में आइडिया आया कि इसे फाड़ो और इस तरह से प्लांट लगा दो। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से प्लांट इसमें ग्रो हो रहे हैं। और ये जो आपने, आपको मैंने डिब्बा दिखाया ना अपर पार्ट, तो ये उसका लोअर पार्ट है। देखिए कितने अच्छे से इसमें ये प्लांट ग्रो हो रहा है। साथ में देखिए ये छोटी सी लिम्का की बोतल जो कि टोटली पचास रुपये में आती है, उसका ये पार्ट है। देखिए कितनी क्यूट सी कैट इस पर बनी हुई है, बनाई हुई है, और प्लांट भी काफ़ी अच्छे से इसमें ग्रो कर रहा है। और दोस्तों ये देखिए भाई, अभी इसे देख के तो आपको भी लग रहा होगा कि भाई हमें भी कुछ ना कुछ तो करना चाहिए, इस तरह से जुगाड़ तो बनाना ही चाहिए। ये हमने आइसक्रीम खाई थी ना, उसका पार्ट है ये। और देखिए कितने अच्छे से इसमें बेबी सन रोज ग्रो कर रहा है, बहुत ही सुंदर लगता है। और साथ में मेरी बहन ने इस पर कलाकारी कर दी है, जो कि इसे और भी सुंदर बना रहा है। और भाई मेरे पास इन पॉट्स को भी रीयूज़ करने का दिल कर रहा था तो मैंने कुछ इस तरह से फिर मिनी गार्डन ही क्रिएट कर लिया। और फिर मिनी गार्डन में ही इन सारी चीज़ों को रख दिया। ये फेशियल्स वाली छोटी छोटी डिब्बियाँ हैं और ये कर्टन्स पे लगाने वाले साइड में लगाए जाते हैं, इस प्रकार से ये होते हैं। तो इसका भी एक पार्ट यहाँ रख दिया और एक पार्ट में प्लांट्स को लगा दिया। साथ में ये कोल्ड क्रीम के डिब्बे थे, इनमें मैंने वाटर कैबेज लगा दिया। और ये स्कूल से मिली ट्रॉफी थी जिसका निचला हिस्सा टूट चुका था तो इसे भाई फेंकना थोड़ी है, टीचर्स ने इतनी ईमानदारी से दी है मुझे। <laughs> फिर मैंने इसका भी यूज़ कुछ इस तरह से कर लिया, पॉट बना दिया इसका भी। और ये देखिए भाई दवाई, बीमार भी हो जाती हूँ मैं, दवाइयाँ भी पीती हूँ कभी कभी तो इस प्रकार से दवाई वाले शीशी को भी फेंकना नहीं है, इसमें भी मैंने प्लांट लगा दिया और रिज़ल्ट देखिए इसका, ये देखिए कितने अच्छे से ये भी ग्रो हो रहा है। तो कोई भी चीज़ मेरे अकॉर्डिंग वेस्ट नहीं होती है, एक बार प्रयोग करके देखिए आपको सब कुछ यूज़फुल दिखेगा। ये देखिए ये भी फेशियल वाली डिब्बी है, इसमें भी मैंने वंडरिंग जियो कुछ इस तरह से लगा दिया है। और साथ में ये आज मैंने डेकोरेटिव पॉट अपने गार्डन में ऐड किया है, जो कि मेरे बहन ने बनाया है, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो इसमें मैंने ना कुछ इस तरह से प्लांट को डाल दिया, जो कि मैंने पॉलीथीन में लगाया था, आपने देखे ना वो वाले प्लांट, तो डायरेक्ट मैंने इसमें इस तरह से रख दिया है। और ये वही जेड प्लांट बॉटल याद करो कौन सी माउंटेन ड्यू है, तो इसे मैंने ना स्किन कवर होते हैं ना वो ब्लैक से पहनते हैं, तो वो भी वेस्ट हो गया था, मतलब फट गया था, मैंने इसे कुछ इस प्रकार से लगा दिया। और साथ में ये रिबन थे हमारे स्कूल के बचे हुए थे, की यादें भी मैंने यहाँ पे जड़ दी हैं। और बाकी ये तो मैंने खरीदे थे आपके साथ ही। तो बस दोस्तों इतनी सी कहानी है, दो महीनों में मैंने बस इतनी सी चीज़ें क्रिएट की हैं। अभी तो जस्ट शुरुआत हुई है, अभी बहुत आगे जाना है और बहुत ही आगे इस टेरेस गार्डन को फैलाना है। इस तरह से हम ना जैसे वहाँ से शुरू हुए थे ना, तो इस तरह से हम नीचे चले जाएंगे और वहाँ तक हर जगह फैला देंगे अपनी हरियाली। कि मैंने एक भी पॉट पे खर्चा नहीं किया है, जो भी घर में चीज़ें मिलती हैं, या कभी रिश्तेदारों के घर में जाती हूँ उनसे कुछ मिल जाता है, या फिर कचरे कचरा जब फेंकने जाती हूँ कचरे के ढेर पे भी काफ़ी कुछ मिल जाता है, जो कि लोग वेस्ट छोड़ देते हैं, वेस्ट समझ के छोड़ देते हैं। बस उन्हीं चीज़ों का प्रयोग करके मैंने कुछ इस प्रकार से टेरेस गार्डन क्रिएट कर लिया है। तो इससे आपको क्या सीख मिली कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्या मुझे कचरे वाली कहना चाहोगे या फिर नेचर को क्लीन करने वाली? इन दोनों में से एक टैग तो आपको देना पड़ेगा। चलिए देखते हैं अब आपकी, आपका माइंडसेट किस टाइप का है, आप चीज़ों को किस तरह से लेते हैं। आज मैं जानना चाहूँगी कचरे वाली हूँ मैं या फिर नेचर को बचाने वाली हूँ मैं। कमेंट करना ना भूलिए। वीडियो देख लिया है तो अब वीडियो को लाइक, चैनल को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अवेयरनेस आए और इस प्रकार की प्लास्टिक वेस्ट को वो यहाँ वहाँ ना फेंके। वे ज़्यादा वीडियो को आगे ना बढ़ाते हुए बोलिए सारे जय श्री राधे।